सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों, कहीं आपको भी सीखना है कि आप अपने Smart TV में CP Plus के DVR को ऑनलाइन कैसे देखेंगे gcmob एप्लीकेशन के थ्रू, तो इस वीडियो में मैं हर एक वो जानकारी देने वाला हूं कि एप्लीकेशन को कहां से डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है और क्या है कंप्लीट सेटिंग जिससे कि हम Smart TV में अपने CP Plus के DVR को ऑनलाइन देख सकें। तो वीडियो को पूरा देखना कहीं आप ये जानना चाहते हो तो।
दोस्तों, कहीं आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए देखिए सब्सक्राइब के बटन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो बेल आइकॉन में क्लिक करेंगे और यहाँ पे करेंगे ऑल। ऑल में जैसे ही क्लिक करेंगे तो मैं कोई भी वीडियो आप अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंच जाएगा। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, वीडियो को देखने से पहले देखिए ये लाइक का बटन है, ये लाइक कर दीजिए। हमेशा वीडियो को लाइक करिए और आगे बढ़िए। आशा करता हूं कि आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए दोस्तों, आपको gcmob HD TV के लिए यानी अपने android smart TV के लिए, ठीक है, याद रखना android tv होना बहुत ज़रूरी है आपका, है ना, वरना आपके Smart TV में प्ले स्टोर में आपको gcmob एप्लीकेशन को डाउनलोड करना आना चाहिए, ठीक है। android tv के लिए मैं स्पेशली बता रहा हूँ, जो Smart TV होते हैं वो android होना चाहिए। एक नॉन android होता है और एक होता है android. तो android tv में ही आपका gcmob रन करेगा। बाकी Smart TV में आपको कंपनी के थ्रू वो apk को डाउनलोड कराना रहता है, वरना मैं आपको लिंक बता रहा हूं, कहीं आप ऐसा कर सकते हैं अपने tv में। कम से कम सबसे पहले आपको अपने tv में ये वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना रहता है, ठीक है। डाउनलोड यानी इंस्टॉल करना रहता है अपने tv में। इसको डाउनलोड कैसे करेंगे, लिंक को जैसे ही आप क्लिक करोगे, लिंक कहां से मिलेगा, नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा जहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड में आप क्लिक करेंगे तो ये वाला एप्लीकेशन आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाता है। अब इस एप्लीकेशन को आपको अपने पेन ड्राइव में डालना है और कैसे रहता है दिखता है आपको मैं दिखा रहा हूं। इस एप्लीकेशन को आपको अपने पेन ड्राइव में डालना है, उसके बाद इसको अपने tv में लगाना है। देखिए यहाँ पे आगे आपका ये gcmob वाला आपका एप्लीकेशन आ चुका है। ये apk फाइल है, ये कुछ इसी टाइप के दिखता है दोस्तों, टाइप का दिखता है। इसको राइट क्लिक करना है आपको, कॉपी करके अपने पेन ड्राइव में डाल के अपने tv पे लगा के इसे इंस्टॉल कर लेंगे। कहीं आपका android tv है तो बहुत Easy से ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा। अब डाउनलोड होने के बाद आपको किस टाइप से एनवायरनमेंट आपको दिखेगा tv में, वो मैं आपको दिखाता हूं।
देखिए APK डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप android TV में पेन ड्राइव लगाएंगे तो बहुत ही Easy तरीके से इंस्टॉल हो जाता है। इंस्टॉल होने के बाद देखिए आपका एप्लीकेशन जैसा मोबाइल पे दिखता है gcmob, वैसा ही आपका tv में भी दिखने लगता है, ठीक है। tv में और मोबाइल में आप अपने gcmob से देखते किस में दोस्तों, इंस्टाऑन से, ठीक है। तो instaon क्लाउड का ही आईडी आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि आप अपने मोबाइल पे डालते हो ना, वैसे ही आईडी को आपको अपने इंस्टाऑन के क्लाउड का जो भी आईडी है जो भी डिटेल है उसको आपके tv में इंस्टॉल करना है और डालना है, ठीक है। अब उसको कैसे टाइप करेंगे उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, कहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा, क्योंकि ये जो gcmob है वो tv से आपके मोबाइल से थोड़ा सा अलग होता है, ठीक है। अब कौन से ऑप्शन में जाना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको दिख रहा होगा ये है डिवाइस मैनेजर, ठीक है। डिवाइस मैनेजर में जो प्लस का साइन दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जहां से आप instaon क्लाउड का डिटेल को एंटर करेंगे। मैं आगे का स्लाइड को दिखाता हूं आपको। देखो tv में यहाँ पे आपको इंस्टॉन दिखेगा, जैसे मोबाइल पे दिखता है ना, यहाँ पे इंस्टॉन दिख रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है, इंस्टॉन में क्लिक करना है, फिर उसके बाद क्रेडेंशियल डालेंगे हम। देखो यहाँ पे जो कैमरा लिखा है, कैमरे में जाना है, जैसा कि मोबाइल में वैसा ही इसमें भी करना है, ठीक है। आप स्टेप देखते चले जाओ, कैमरे में जाओ। देखिए दोस्तों, जैसे मोबाइल में आपको दिखता है इंस्टॉन का डिटेल, वैसा आपको स्कैन का ऑप्शन नहीं मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको डिटेल को डालना पड़ेगा, आपको नेम, सीरियल नंबर है ना, यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ से डालना रहेगा, और लाइव प्रीव्यू में फिर से आपको एक्स्ट्रा से निकाल के आपको मेन में करना रहेगा, ताकि एचडी का क्लैरिटी आपको tv में दिखता रहे, ठीक है। जो लाइव प्रीव्यू है उसको एक्स्ट्रा से निकाल के मेन में करना है। जैसे आप अपना सीरियल नंबर, यूजर नेम और पासवर्ड डालेंगे तो आपके tv में जैसे मोबाइल पे ऑनलाइन हो जाता है वैसे ही आपके Smart TV में ऑनलाइन हो जाता है। मैं बार बार आपको बता रहा हूं कि ये प्रोसेस आपको android tv पे ही कारगर होने वाला है, ठीक है। किसी भी Smart TV में आप इस प्रोसेस से नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये जो मैं प्रोसेस बताया वो android tv के लिए। android tv में डायरेक्ट आप पेन ड्राइव लगा के आपका इंस्टॉल हो जाएगा और मोबाइल से आप इसको जब मैं मेरे वीडियो देख के अपने tv पे ऑनलाइन कर सकते हो। बट नॉर्मल tv जब रहेगा, नॉर्मल Smart TV आपका रहेगा सोनी का या एलजी का, वहां पे आपको कंपनी से बात करके gcmob एप्लीकेशन को किस टाइप से डाउनलोड करना है उनसे आपको पूछना पड़ेगा, ठीक है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में आप क्या देखना चाहते हैं इसके बारे में भी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो यहां तक आपने देखा है, थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो वीडियो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, ठीक है। लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता दोस्तों, वीडियो को लाइक करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये सब टेक्निकल वीडियो है, बहुत टाइम बहुत एफर्ट लगता है वीडियोस बनाने में, तो वीडियो को लाइक करके जाइए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे कंटेंट और भी अच्छे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।